सो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो यहाँ पे यार बहुत सारे लोगों का यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा था कि ये Android Pie की जो अपडेट आई है Redmi Note 5 Pro के लिए, उसमें Battery Backup कैसा है। लिटरली यार बहुत सारे लोगों ने पूछा है, तो मैं सोचा यार हंड्रेड परसेंट से पूरा जीरो परसेंट या टू परसेंट तक लेके आते हैं और आपको यहाँ पे दिखाता हूँ फाइनली कि Battery Backup आपको कैसा इसके अंदर देखने को मिल रहा है। उसके अलावा आप देख सकते हो कि किस तरीके से फ्लूइड चल रहा है, तो मैं पूरा इस वीडियो में बताऊंगा कैमरा टू एपीआई के बारे में, पबजी के बारे में। बहुत सारे लोगों का यहाँ पे क्वेश्चन था, तो सबका मैं यहाँ पे क्वेश्चन का आपको आंसर देने वाला हूँ, तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। और उससे पहले यार अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो वो रेड वाला बटन दबा दो ताकि आप हो जाओ हमारे चैनल के साथ सब्सक्राइब। और अगर आपको ये वॉलपेपर चाहिए, पसंद आ रहा है, तो आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा जो वॉलपेपर के लिए बना है, उसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। I am sorry यार, मैं जी ड्राइव का लिंक नहीं दे पाऊंगा क्योंकि बहुत टाइम लगता है उसमें अपलोड करके फिर लिंक देने में, तो मैं यार ग्रुप में ही डाल देता हूँ, वहाँ पे बहुत सारे वॉलपेपर आपको मिल जाएंगे डाउनलोड करने के लिए और बहुत ही ईजी है। तो सिर्फ टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको मिल जाएगा जो वॉलपेपर के लिए है, तो ज्वाइन हो जाओ और डाउनलोड कर लो ऐसे ऑसम वॉलपेपर्स। तो यहाँ पे चलते हैं हम आगे वीडियो की तरफ, आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे किस तरीके से आपको कितना Battery Backup देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे दिखा दूं तो यार मैं एंड्रॉइड वर्जन पे देख सकते हो Android Pie पे हूँ। यहाँ पे Redmi Note 5 का जो ओरिजिनल अभी Global Beta Update आपको देखने को मिला है, किस तरीके से फ्लैश करना है और इसका फुल रिव्यू क्या क्या नया मिलता है वो मैंने ऑलरेडी बना दिया है। उसमें वीडियो उसमें वीडियो पे अच्छे व्यू गेन नहीं हुए, तो अगर आपने नहीं देखा है जाके देख सकते हो। I don't know, पता नहीं कि उसमें व्यू नहीं आए, उसमें बहुत मेहनत करी थी, सोलह मिनट का वीडियो बनाया था उसमें पूरा एक्सप्लेन करके। हो सकता है इसलिए मेरी गलती है कि पूरा एक्सप्लेन करने में ही मैंने ज़्यादा बना दिया, पूरा एक्सप्लेन नहीं करूंगा आगे से। आप बताओ आपको कैसा लग रहा है वो, अगर आपने देखी है वीडियो तो। एंड्रॉइड वर्जन नाइन यहाँ पे देख सकते हो, चार पाँच का आपको सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाएगा, जो कि Xiaomi वालों की करामात है कि उन्होंने पहले अप्रैल से पहले ही यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पैच दे दिया है चार तारीख का। तो ये चीज़ तो सिर्फ Xiaomi वाले ही कर सकते हैं। अब आ जाते हैं वापस यहाँ पे चलते हैं सिक्योरिटी की तरफ। उससे पहले यहाँ पे चलता हूँ सेटिंग में लेके आपको, ताकि दिखा पाऊँ आपको यहाँ पे कितना Battery Backup देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे चलते हैं पावर यूजेज में, और पावर यूजेज में आपको यहाँ पे ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो ऐप में मेरे एंड्रॉइड सिस्टम में तेरह परसेंट भी यहाँ पे यूजेज करी है। सीपीयू टोटल छह घंटे के आसपास यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। मोस्टली मैं टेलीग्राम ही यूज करता हूँ, मैंने आपको पहले ही बताया। व्हाट्सएप देख सकते हो तीन परसेंट है बस, बहुत ही कम मैं यहाँ पे व्हाट्सएप यूज करता हूँ। अब चलते हैं यहाँ पे हिस्ट्री में देख लेते हैं। तो आपको पहले दिखा दूं कि एक भी बार मैंने यहाँ पे इसको चार्ज नहीं करा है। तो पहले आप ये देख सकते हो उन्नीस घंटा इकतीस मिनट सत्रह सेकंड से मेरा यहाँ पे ये फोन बैटरी पावर पे है। देख सकते हो ग्राफ देख सकते हो कैसा बना है। ये रात का टाइम का ग्राफ है जब मैं सो गया, तो लाइन एकदम सीधी है, थोड़ी सी बस नीचे कम हुई है। उसके अलावा आप यहाँ पे पूरा देख पाओगे। तो Battery Backup देखने में तो काफी अच्छा है, क्योंकि यार 19 घंटे यहाँ पे फोन चल गया, साढ़े उन्नीस घंटे चल गया। बहुत ही बड़ी बात है इस पाई के पहले बिल्ड में आपको इतना देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे चलते हैं, स्क्रीन ऑन टाइम आपको दिखा देता हूँ। तो स्क्रीन ऑन टाइम करीबन सात घंटे का आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, यानी आप फुल चार्ज कर लोगे और अगर आप मेरी तरफ हैवी यूजर नहीं हो तो आपका आराम से दस से बारह घंटे फोन चल जाएगा। मैं हैवी यूजर हूँ, यूट्यूब मेरा बहुत चलता है, टेलीग्राम बहुत चलता है, मेरा डेटा हर टाइम ऑन रहता है, लिटरली हॉट स्पॉट भी मेरा ऑन ही रहता है। तो ये चीज यहाँ पे आप देख सकते हो। तो आपको सात घंटे का बैकअप अगर आप हैवी यूजर हो तो आराम से देखने को मिल जाएगा। अगर आप नॉर्मल यूज करते हो, डेटा कम यूज करते हो, हॉटस्पॉट आपका नहीं चलता है, तो आपको करीबन 10 से 12 घंटे कहीं नहीं गए इस Battery Backup में। तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे इंप्रूवमेंट हुआ है यार Battery Backup में। I hope ये आगे चल के भी सेम Battery Backup को इंप्रूव करके रखे यहाँ पे Xiaomi वाले, तो काफी अच्छा यहाँ पे ये पाई बिल्ड आपको देखने को मिल सकता है। और क्या चाहिए यार, अपन लोगों को Battery Backup अच्छा मिल जाए तो काफी अच्छी बात है। अभी भी आप देख सकते हो तीन परसेंट बैटरी है यहाँ पे मेरे पास, तो तीन परसेंट है, तीन परसेंट भी हो सकता है आपको आधे घंटे का बैकअप दे दे, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि दस से जो नीचे परसेंट हो जाता है ना, उसके बाद बैटरी आपकी बहुत ही स्लो यहाँ पे ड्रेन होती है। ये चीज मैंने यहाँ पे नोटिस करी है, तो ये चीज काफी अच्छी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो ये बेटर है कि आपको Battery Backup में अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। देख सकते हो वाईफाई आपको ब्लूटूथ, कॉल स्टैंड बाय सब चीज देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, और बहुत सारी चीज यहाँ पे यूजेस मिल जाएगी। पबजी मैं प्ले नहीं करता तो मैं पबजी के बारे में नहीं बता सकता कि पबजी में कितना घंटा होगा। उसके अलावा आप देख सकते हो हैवी यूजर तो मैं हुई, तो यहाँ पे आपका चलता रहता है। अब बात कर लेते हैं कैमरा की, तो कैमरा यहाँ पे आपको ओकेश मिल जाता है, कैमरा टू एपीआई इसके अंदर अभी भी अनेबल नहीं मिलता है। तो ये चीज मैंने आपको पहले ही बताई है कि यार आप इसको उम्मीद करना ही छोड़ दो, ये आपको अनेबल नहीं करके देंगे Xiaomi वाले, क्योंकि उनको कुछ ना कुछ नए नए फोन में देना पड़ता है जो पिछले फोन से कम हो। इसी तरह Note 6 Pro में करा था कि एआई मोड उन्होंने दे दिया था, और फोन तो बिल्कुल सेम था यार Note 5 Pro और Note 6 Pro, बस एआई मोड और नॉच दे दिया ताकि आपको दिखा पाए कि हमने यहाँ पे ये अपडेट में नया लाया है। तो इसी तरह यहाँ पे Note 5 Pro में अपडेट नहीं देगा आपको कि एआई मोड या कैमरा टू एपीआई देखने को मिलेगा, ना ही 4K देखने को मिलने वाला है। उसके अलावा बात कर लें पबजी एचडी की, तो उसमें भी बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था यार पबजी एचडी आया कि नहीं आया। तो नहीं यार, पबजी एचडी में नहीं आया है, आप नहीं खेल सकते, ना Note 6 Pro में खेल सकते हो ना Note 5 Pro में। Note 7 में लिटरली आप खेल सकते हो, लेकिन इसका मैंने अभी पबजी टेस्ट नहीं करा है, बहुत टाइम हो गया। पबजी टेस्ट में आज या कल करने की कोशिश करूंगा और वीडियो भी कर, बहुत जल्दी आपके लिए लाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको यहाँ पे पता चल सके। इसके अलावा और कोई क्वेश्चन है आपका तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। प्लीज जाओ जल्दी कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ लो क्या क्या क्वेश्चन है आपके, मैं हो सकता हूँ होपफुली नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए ले लूं। एक क्वेश्चन और रह गया यहाँ पे कि Stable Update में कब आएगा।
जी हाँ, तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा पूछे वाला है, लेकिन यार मैं आपको हर बार की तरह इस बार ही कहूंगा, देखो ये कब आएगा अपडेट, नेक्स्ट अपडेट कब आएगी ये किसी को नहीं पता रहता यार। लोग आपको बस अपना अंदाजा बता दे रहे हैं कि ये प्रोबेबिलिटी है कि यार हो सकता है ये आपको अगले हफ्ते देखने को मिल जाए या नेक्स्ट के नेक्स्ट वीक देखने को मिल जाए। अब यहाँ पे लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि यार ये Global Beta Update में पब्लिक कब आएगा। देखो अभी फर्स्ट बिल्ड है ये क्लोज बीटा में, कुछ यहाँ पे बग्स अभी देखने को मिलते हैं, हालांकि बहुत ही ज्यादा बहुत ही ज्यादा फ्लूइड है फर्स्ट बिल्ड के मुकाबले में आपको बताऊं तो। तो हो सकता है आपको इसी फ्राइडे देखने को मिल जाए। अगर फ्राइडे को देखने को मिलने वाला होगा तो कल मेरा वीडियो आपके लिए जरूर आ जाएगा। अगर फ्राइडे को नहीं देखने को मिलेगा तो नेक्स्ट वीक मोस्ट प्रोबेबली आपको मिल जाएगा। तो यहां तक तो उम्मीद है कि इन्होंने बोला था मार्च के एंड में मिल जाएगा, तो हो सकता है आपको वाई टू और इसको दोनों को साथ साथ देखने को मिल जाए, कुछ भरोसा नहीं है Xiaomi वालों का। अब बात करें स्टेबल की, तो देखो यार स्टेबल में बिल्ड कब आप तक देखने को मिलेगी पाई की, ये चीज बताना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि अभी तो देखो यहाँ पे आपको पब्लिक बीटा नहीं आया है। पब्लिक बीटा आने के आप एक महीना तो मान के चलो, उसके बाद ही आपको स्टेबल देखने को मिलेगा इस बिल्ड पे। तो एक महीना पूरा पूरा मान लो, तो अप्रैल तो हमारा बस आ ही गया है, तो अप्रैल से आप मई पूरा मान लो, तो अप्रैल के लास्ट एंड में या मई के मिड में आपको देखने को मिल सकता है। इतनी चीज यहाँ पे मेरा अंदाजा है जो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं आपको बता सकता हूं। तो अब तक तो थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा। अगर आपको जाना है पाई में बीटा आपको चाहिए तो बीटा आप फ्लैश कर लो, जैसे ही पब्लिक आ जाएगा। पब्लिक आने के बाद ही बीटा फ्लैश करना, तब थोड़ी यहाँ पे स्टेबल और अच्छी देखने को मिलेगी। फिलहाल के लिए बस इतना ही है वीडियो में, और पसंद आई तो लाइक कर देना। अगर कुछ भी प्रॉब्लम है कमेंट सेक्शन खुला है, कमेंट में मुझे बता दो। साथ ही साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो किसका वेट कर रहे हो, सब्सक्राइब करो। बाय।